हेलो एवरीवन, पिछले वीडियोस में VVM national level camp की जूनियर लेवल के टॉपिक्स पे मैंने कई वीडियो अपलोड किए थे। आज जो वीडियो लेकर के आए हैं आपके लिए, ये senior level के लिए ICAST prepration के लिए है। इस वीडियो में हम एक institute National Innovation Foundation India यानी एनआईएफ इंडिया के बारे में समझेंगे। ICAST जो पार्ट है आपके National level camp evaluation का, इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे। आपको दो संस्थान दिए गए हैं, उन दोनों संस्थानों से क्वेश्चन 15 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उन संस्थानों का history क्या है, क्या वहाँ पे एरिया ऑफ रिसर्च, किन किन एरियाज में रिसर्च होता है उन संस्थानों में, क्या उसके achievements हैं संस्थान के और क्या patents हैं। इन टॉपिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे। इन्हीं सारे टॉपिक्स को इन्वॉल्व करके मैंने कुछ पॉइंट्स यहाँ नोट डाउन किए हैं आपके लिए। आशा करता हूँ ये आपकी prepration में हेल्प करेंगे। तो देखते हैं आगे। National Innovation Foundation of India यानी एनआईएफ इंडिया, ये कहाँ पे है इसका? ये अमरपुर गांधीनगर गुजरात में स्थित है ये संस्थान। और ये कब इस्टेब्लिश कब हुआ था? ये फरवरी 2000 में इस्टेब्लिश हुआ था। गवर्नड या सेटअप बाय, मतलब किस मंत्रालय के द्वारा या मिनिस्ट्री के द्वारा इसकी स्थापना हुई थी, वो है department of science and technology DST government of India. इसके द्वारा इस संस्थान को स्थापित किया गया था। इस संस्थान को इस्टेब्लिश करने के पीछे उद्देश्य क्या था, या कह सकते हैं इस संस्थान का विजन क्या है, क्या करना चाहता है ये संस्थान। नाम से ही पता चल रहा है इनोवेशन फाउंडेशन, यानी कि कुछ नया नया यहाँ पे प्रमोट करना है, इनोवेटिव आइडियाज, इनोवेशन को प्रमोट करता है। क्या है vision? To make India innovative and adding value to India's outstanding traditional knowledge base. मुख्य जो विजन है इस संस्थान का वो है इनोवेटिव, इंडिया को इनोवेटिव बनाना और adding values to India's outstanding traditional, जो ट्रेडिशनल नॉलेज है इंडिया का, उसी को कैसे और ज़्यादा इनरिच किया जा सकता है, या उसी में हम कैसे टेक्नोलॉजी को इन्वॉल्व करके और अच्छा कैसे हम सोसाइटी के लिए कर सकते हैं। तो इसका मुख्य विज़न यही है। जो ट्रेडिशनल अपने गाँव में या बहुत निचले स्तर पे छोटी-छोटी समस्याओं को लेकर के नए-नए तरीके लोग अपनाते हैं उनको सॉल्व करने के लिए, या उन्हीं के लिए कई सारे उन्होंने कुछ यंत्र बनाए हैं इनोवेटिव। अब उनमें कैसे हम न्यू टेक्नोलॉजी, जो आज की टेक्नोलॉजी है, कैसे उसको समावेश कर, करके सोसाइटी के लिए, समाज के लिए और देश के लिए हम उसको लाभप्रद कैसे बना सकते हैं। तो ये इसका विजन है। मिशन, मिशन की बात करें तो to help India become innovative creative, यानी कि कुछ क्रिएटिव ऐसा हो जो इन्वेंशन हो, इसमें नई चीज बनाने का हो, and to become a global leader. इस प्रकार इंडिया जो है ग्लोबल लीडर बन सके इस फील्ड में। In sustainable technologies by scouting, spawning, sustaining grass roots innovations, यानी कि ऐसे जो इनोवेटिव ग्रास रूट स्टूडेंट्स हो सकते हैं, फार्मर्स हो सकते हैं, उनको सामने लाना, उनकी पहचान करना और फिर उन्हीं में कैसे वैल्यू एडिशन करना, ये इसका मुख्य मिशन है। और इस प्रकार से कुछ इन्वेंटिव क्रिएटिव तैयार करना। इस संस्थान के डायरेक्टर हैं director doctor Arvind C Ranade, ये डायरेक्टर है प्रेजेंट में इस संस्थान के। और आगे हम बात करेंगे कुछ achievements कह सकते हैं आप जो इसके द्वारा प्राप्त किए गए हैं। It has a database of over three lakh forty five thousand technological ideas. ये क्या करता है, पूरा एक डाटाबेस बनाता है आइडियाज का, आइडिया बैंक डेवलप करता है। It has recognised 1145 grass roots innovators. इसने पूरी ऑल ओवर इंडिया में स्काउटिंग के द्वारा 1145 ग्रास रूट इनोवेटर्स की पहचान की है। ये ग्रास रूट इनोवेटर्स वो हैं जिन्होंने अपनी लोकल समस्याओं को अपने इनोवेटिव आइडियाज के द्वारा या अपनी इनोवेटिव मशीन्स के द्वारा सॉल्व किया है और समाज को लाभ पहुंचाया है, समाज को, देश को और पूरी दुनिया को लाभ पहुंचाया। तो ऐसे 1145 ग्रास रूट इनोवेटर्स की इसने पहचान की है इस संस्थान ने।
एनआईएफ ने फाइल्ड है 1377 पेटेंट पब्लिकेशंस इंक्लूडिंग 8 इन यूएसए। 1377 इसने पेटेंट एप्लीकेशन फाइल किए थे, जिनमें से छह सौ बावन पेटेंट हैव बीन ग्रांटेड। उनमें से छह सौ बावन पेटेंट्स इसको ग्रांट किए गए हैं इंडिया में और 5 पेटेंट्स ग्रांट किए गए हैं यूएसए में, जो टोटल पेटेंट फाइल किए थे इस संस्थान ने के द्वारा। NIF has filed 24 design registrations. जो डिजाइन रजिस्ट्रेशंस हैं वो 24 फाइल किए गए इसके द्वारा और 20 उनमें से ग्रांटेड हो गए हैं। डिजाइन रजिस्ट्रेशंस का मतलब है किसी सिंबल या किसी चीज का डिजाइन, जैसे रुपीज का जो सिंबल था उसकी डिजाइन की गई, तो ऐसी जो स्पेसिफिक डिजाइंस हैं वो रजिस्टर्ड किए गए हैं इस एनआईएफ के द्वारा। For innovations of the grass roots and student innovators. इसका मुख्य उद्देश्य रहता है जो स्टूडेंट्स हैं, कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, उनको भी ये फोकस करता है ताकि वो लोग भी इनोवेटिव आइडियाज को धरातल पर उतार सके। 11 trademark applications filed which 7 have been granted. Trademark applications हैं 11, जिनमें से 7 ग्रांट हो चुके हैं इसको। NIF has filed application for 81 plant varieties, यानी कि जो प्लांट की न्यू वैरायटीज डेवलप की जा रही हैं फार्मर्स के द्वारा, उनको भी ये इंटरटेन करता है और उनमें से 81 वैरायटीज को इसने फाइल किया। कहाँ फाइल किया? The protection of plant varieties and farmers rights authority के अंतर्गत यहाँ पे फाइल किया इसने 81 प्लांट वैरायटीज, जिनमें से 29 को सक्सेसफुली रजिस्टर्ड किया गया। 81 में से 29 को रजिस्टर्ड किया गया है प्लांट वैरायटीज के अंतर्गत। अगला है micro venture innovation, innovation fund, MVIF एक प्लान है इसी का, एनआईएफ का, micro venture innovation fund MVIF, जो सपोर्ट कर, अ, सपोर्टेड है सिडबी के द्वारा। हैज सिडबी बैंक है, has provided risk capital to 238 innovation based enterprise projects, जो कि इकोनॉमिकली सपोर्ट करता है इनोवेशन को। NIF has proved that Indian innovators can match anyone in the world. NIF का मानना है कि भारत में जो भी इनोवेटर्स हैं वो दुनिया में कंपीट कर सकते हैं अन्य देशों के साथ। When it comes to solving problems creatively, यदि वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने पे आ जाएं तो वो दुनिया की हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सकते हैं कि इनोवेटिव रूप में।
एक और इसका मॉडल है the grass roots to global G to G model propagated by NIF. मतलब ग्रास रूट यानी सबसे निचले स्तर पे जो इनोवेटिव इनोवेशन है उसको कैसे ग्लोबल लेवल पे लाना है, यह भी इस एनआईएफ के द्वारा प्रमोट किया जाता है। स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ा प्रोग्राम आप लोगों के यहाँ भी स्कूल में आता होगा, इंस्पायर अवार्ड योजना। हर स्कूल में प्राइवेट और गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर हर जगह ये योजना रहती है हर स्कूल में, तो आप सभी भी पार्टिसिपेट करते हैं इसमें। इसको कहते हैं इंस्पायर अवार्ड मानक, ये उस योजना का नाम है। इसके अंतर्गत आप अपने इनोवेशन को अपलोड करते हैं साइट पे, तो वहाँ जो एक्सपर्ट्स हैं एग्जामिन करते हैं और वो देखते हैं कि वाकई में यदि आपका इनोवेटिव आइडिया है तो उसको इंटरटेन किया जाता है और आपको टेन थाउजेंड की धनराशि भी दी जाती है। तो मिल-, इसका मानक का मतलब है millions minds augmenting national aspiration and knowledge. ये बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है और ये भी department of science and technology यानी डीएसटी के द्वारा ही ये भी चलाई जाती है। Is being revamped and executed by department of science and technology. तो ये इंस्पायर अवार्ड मानक योजना भी इसके द्वारा चलाई जाती है स्टूडेंट्स के लिए स्पेसिफिक तौर से। इंस्पायर का यहाँ पे मीनिंग है इन्नो, क्योंकि ये शॉर्ट फॉर्म में आ सकता है मानक और इंस्पायर। इंस्पायर का यहाँ पे मीनिंग है innovation in science pursuit for inspired research. इसके बाद हम बात करेंगे ऑब्जेक्टिव्स की। मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं इस संस्थान के। पहला है to help India become an innovative and creative society. Innovative and creative society develop करना इंडिया में, and global leader in sustainable technologies by scouting, spawning and sustaining grass roots level innovators. Grass root level innovators हैं, उनकी पहचान करना, उनको मैनेजमेंट करना, उनको इकोनॉमिकली सपोर्ट करना, उनको प्रॉपर मंच प्रदान करना, ताकि वो आगे लेकर के आ सकें अपने इनोवेटिव इन्वेंशन को। नेक्स्ट है to ensure evaluation and diffusion of green grass roots innovation. Green, इसका जो सिंबल है उसमें आप देख सकते हैं ग्रीन डॉट है। तो उस ग्रीन डॉट का मतलब यह है कि जो भी आपका इन्वेंशन हो वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो। ये स्पेसिफिक तौर पे देखना है, मतलब ऐसा आपका इन्वेंशन नहीं होना चाहिए कुछ भी जो हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए। तो इसीलिए इस चीज पे फोकस करता है ग्रीन ग्रास रूट इनोवेशंस, कि जो ग्रीन ग्रास रूट इनोवेशंस हैं उनको ये प्रमोट करता है। Green grass root innovations in a time bound and a mission manner so as to meet the socio economic and environmental needs of our society. जो हमारे समाज की और पर्यावरण की आवश्यकताएँ हैं उनको किस तरीके से आपका green grass root innovation fulfil करता है, उसको ये इंश्योर करता है। नेक्स्ट है to facilitate scaling up of grass root innovations and traditional knowledge with or without value addition through commercial और नॉन कमर्शियल चैनल्स। उनको मदद पहुंचाना ग्रास रूट इनोवेशंस को, चाहे वो कॉमर्शियल या नॉन कॉमर्शियल चैनल्स के द्वारा कैसे उसको हम मदद पहुँचा सकते हैं, उसमें भी ये ध्यान देता है। नेक्स्ट है to influence public policy and conduct, coordinate and support. तीनों काम करता है, कंडक्ट करता है, कोऑर्डिनेट करता है और सपोर्ट करता है। Research, design and development efforts in the country on grass root innovations. Grass root innovations पे ही इसका मुख्य फोकस रहता है। हर तरीके से संभव मदद, हर संभव मदद उनको पहुंचाना, कोऑर्डिनेट करना, कंडक्ट करना उनके रिसर्च में, डिजाइन में और डेवलपमेंट में। नेक्स्ट चीज ये करता है to enable protection of the intellectual property rights of the knowledge holders. यानी कि जो आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स है उसका भी ये प्रोटेक्शन करता है और उनका पेटेंट कराता है ताकि उस चीज पे कोई दूसरा अधिकार न जमा सके, तो उसकी ये प्रोटेक्शन भी करता है। To build linkage between excellence in formal scientific systems and informal knowledge system. जो फॉर्मल साइंटिफिक सिस्टम्स हैं उसमें और जो इनफॉर्मल नॉलेज सिस्टम है उनके बीच में एक ब्रिज का भी काम करता है and create a knowledge network to link various stakeholders. Next, to promote wider social awareness and applications of innovations and traditional knowledge and encourage their incorporation in educational curriculum, developmental policies and programs. इन चीज़ें में, इनमें भी ये रोल अपना प्ले करता है। सोशल अवेयरनेस यानी सामाजिक जागरूकता को बढ़ाता है and applications of innovations and traditional knowledge इनको भी प्रमोट करता है, their incorporation in educational curriculum. अब कुछ एक्टिविटीज ऑफ एनआईएफ के बारे में बात करेंगे, या कह सकते हो एरियाज ऑफ रिसर्च भी इसको कह सकते हो, किन किन एरियाज में ये काम करता है, या एक्टिविटीज ऑफ द एनआईएफ कह सकते हो। तो सबसे पहले इसका काम है scouting, documentation and database management, SDDM। पहचान करना, उनके डॉक्यूमेंट्स को देखना, वेरीफाई करना और उसका एक डाटाबेस तैयार करना, उनका मैनेजमेंट करना, पहला काम इसका ये है एसडीडीएम। दूसरा है value addition research and development, कि कैसे जो रिसर्च है वो वैल्यू एडिशन रिसर्च हो, उसको डेवलपमेंट में हेल्प करता है। नेक्स्ट है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी मैनेजमेंट। जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी यानी जो भी आपका आइडिया या इन्वेंशन है उसका भी ये मैनेजमेंट करता है, यानी I P M, V A R D I P M. Business model, उसको कैसे बड़े पैमाने पे समाज में सोसाइटी के लाभ के लिए लाया जा सके आपके इन्वेंशन को, तो उसके लिए बिजनेस मॉडल ये सुझाता है। N I F incubation and entrepreneurship council, N I F I N S, तो इंटरप्रेन्योरशिप काउंसिल है जो कि प्रमोट करती है जो भी आपके द्वारा इनोवेशन लाया गया है उसको किस तरीके से लाभदायक बनाया जा सके और बड़े स्तर पे कैसे उसका प्रोडक्शन किया जा सके। डिसमिनेशन एंड सोशल डिफ्यूजन, समाज में किस तरीके से वो उपयोगी उसको बनाया जा सके उस पर काम करता है D S D. Initiatives of N I F, कुछ इनिशिएटिव्स इसके द्वारा लिए गए हैं, वो क्या है? Grass roots innovations design studio grids का इसने निर्माण किया है। Students club for augmenting innovators S C A I का निर्माण किया है। Micro venture innovation fund M V I F, पहले भी इसकी बात कर चुके हैं, इसका भी इसने इसको बनाया है। फाइनेंशियली सपोर्ट किया जाता है सिडबी के द्वारा। Grass roots technological innovations acquisition fund G T I A F. और लास्ट है Gandhian inclusive innovation challenge awards. Grass roots to global G to G पहले भी बात कर चुके हैं, यानी ग्रास रूट से कैसे उसको ग्लोबल लेवल पे लेके जाना है उसका मॉडल। इन सिटू इंक्यूबेशन, जहां पे वो प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढा गया है, ये प्रयास करता है उसका वहीं पे डेवलपमेंट हो, यानी उसको ऐसा नहीं अलग कहीं ले जाके बनाना है, जहां पे जिस समस्या का समाधान किया गया है जिसके भी द्वारा, वहीं पे उसको कैसे बड़े डेवलपमेंट करना, कैसे उसको बड़े स्तर पे ले जाना, कैसे समाज के लिए उसको लाभप्रद बनाना है, ये भी ये सुनिश्चित करता है। कम्युनिटी वर्कशॉप से करता है। Inverted model of the innovation, innovations exhibition at the president house and the festival of innovations and entrepreneurship, fine, इसका भी आयोजन ये करता है। ये हर रिसर्च एरियाज की बात करें तो जो भी मेन साइंस स्ट्रीम्स है उनमें सब में ये रिसर्च को प्रमोट करता है, चाहे वो लाइफ साइंसेज हो, बायोटेक्नोलॉजी हो, इंजीनियरिंग साइंसेज हो या एग्रीकल्चर साइंस हो, सारे साइंसेज को ये एरियाज को कंसीडर करता है। कुछ इनोवेशंस हैं जो इसके द्वारा रिकॉग्नाइज्ड किए गए हैं, उनमें से कुछ को यहाँ पे मैं इन्वॉल्व कर रहा हूँ ताकि आप देख सकें किस तरीके से इसने उनको पहचाना, रिकॉग्नाइज्ड किया और सोसाइटी के लिए, देश के लिए ग्लोबली उसको लाभप्रद बनाया। Achievements इसको कह सकते हो।
जैसे पहला है modified boiler and condensate heat recovery system, यानी बॉयलर को हीट दे करके हम कोई भी चीज़ उसमें बॉयल करते हैं या गर्म करते हैं, लेकिन ये क्या करता है, उसी बॉयलर की हीट को फिर से कंजर्व करके उसके इस्तेमाल के लिए तैयार कर देता है। यानी इससे हमारा ईंधन की बचत होती है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, तो ये बनाया गया। अगला है six axis golden embossing machine. Next है low cost sanitary pad machine. इस पे जो पैड मैन पिक्चर आई थी वो इसी पे बनी थी। इस सैनिटरी पैड मशीन जो बनाई गई थी लो कॉस्ट, इसी पे वो मूवी बनी थी। नेक्स्ट है लीफ प्लेट मेकिंग मशीन, कि किस तरीके से प्लेट से हम, सॉरी, लीफ से प्लेट बनाते हैं, ये मशीन भी इसके द्वारा ही रिकॉग्नाइज्ड की गई। अगला है multipurpose processing machine, fruits and vegetable capper, कि कैसे फल जो पेड़ों पे लगे रहते हैं उसको इंसेक्ट्स नष्ट कर देते हैं या जो बर्ड्स हैं वो उसको नष्ट करती हैं, तो उस पर कैप्स लगाने के लिए एक मशीन डेवलप की गई है, तो वो भी इसके अंतर्गत आती है। Tender coconut breaker and instant cooler, कि जो कोकोनट ब्रेकर, क्योंकि उसको भी तोड़ना बहुत मुश्किल है कोकोनट को, तो उसके लिए भी जो मशीन बनी है वो ग्रास रूट इनोवेशन के अंतर्गत आती है। बनाना फाइबर टेक्नोलॉजी, यानी जो बनाना ट्री होता है उसका फाइबर निकाल के उसके बहुत सारे हम यूजफुल थिंग्स बनाई जा सकती हैं। मल्टी ट्री क्लाइंबर, कि किस तरीके से ऊँचे ऊँचे पेड़ होते हैं जैसे कि कोकोनट के हैं, तो उस पर तोड़ना बहुत मुश्किल है, तो जो मशीन डेवलप की गई है उस मशीन की सहायता से कैसे हम बहुत ऊँचे पेड़ पे चढ़ सकते हैं। धन्यवाद।